जय हिंद दोस्तों, 18 महीने DA/Arrear मिलना शुरू हो गया है, लेटर निकल गया है और तमाम चीजें यूट्यूब पे चल रही हैं। यदि हमसे पूछा जाए क्या 18 महीने DA/Arrear का क्या स्टेटस है, तो हमारा जवाब हमारे व्यूअर्स के लिए जो लगातार हमें फोन कर रहे हैं उनके लिए ना, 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 ना पीछे मिला, ना अभी मिला और ना ही भविष्य में मिलने की गुंजाइश है, लगातार चल रहे हैं। तो आप फिर क्या चीज है जो मिली है, इसके ऊपर इतने सवाल किए जा रहे हैं। बहुत सारे हमारे जो सोल्जर होते हैं इनोसेंट होते हैं, नहीं आता समझ में। तो दोस्तों मैं आपके सामने विद उदाहरण के साथ कि आखिर बढ़ा क्या था, किसकी चर्चा क्या चल रही है, मैं इस चीज को कंक्लूड करना चाहता हूं। यदि वहां एग्जाम्पल जिस वीडियो का चल रहा है जिसमें बताया जा रहा है, हमारे सभी दोस्त बता रहे हैं कि 29 फरवरी 2020 का कोई बंदा रिटायर्ड होता है तो उसको DA 21% के हिसाब से, यानी बाकियों को तो मिला नहीं, 21% के हिसाब से सब कुछ मिला है। तो मैं बताना चाहता हूं उसको मिला है ग्रेचुटी, उसको मिला है लीव इन कैश, उसको मिला है कम्यूटेशन, उसको 4 महीने बाद आया, उसकी pension जो मिल रही है उसमें 4% का एरियर मिलके नहीं आया है। तो इसका मतलब जो हम लोग पेंशनर्स हैं, pension के साथ बढ़ा हुआ कोरोना पीरियड के टाइम पे जो DA नहीं है, तो फिर किस पे मिला है? ग्रेचुटी पे मिला है। किस तरीके से वो वर्कआउट कर रहे हैं, तो आइए हम बोर्ड पे बता देते हैं। तो बोर्ड पे जैसे मैं अपना स्टेटस बताता हूं कि I am also retired on 29 फरवरी 2020। अब मैं रिटायर्ड हुआ उस समय में सूबेदार मेजर एक्स ग्रुप का मुझे PPO मिला, because हमारे डॉक्यूमेंट जुलाई 2019 में चले गए। उस समय मैं एसएम था, तो उस समय मेरी बेसिक थी 70,000, एक्स ग्रुप 3600 मिल रहा था, एमएसपी 5200 मिल रही थी। तो 78,800 से जो मेरा PPO बना उससे चलो मैं ग्रेचुटी कैलकुलेट कर लेता हूं। तो 78,800 plus DA divided by two is equal to into thirty three length of service, जो इसका फॉर्मूला है। अब 17% से DA बन रहा है 13,396। अब इस हिसाब से ग्रेचुटी कैलकुलेट की तो 15,21,234 बनी, करेक्ट बात है। अब माना, अब ये कह रहे हैं कि DA का एरियर कैसे मिला। अब हमारा उस समय मुझे ऑनरी लेफ्टिनेंट मिल गया 26 जनवरी को। अब मेरा स्टेटस थोड़ा पे का चेंज हुआ, कितना हुआ, 70,000 की जगह 73,200, एमएसपी 5200 की जगह 15,500, एक्स ग्रुप छत्तीस, छत्तीस सौ की जगह नील, क्योंकि एक्स ग्रुप होता नहीं। अब हमारी जो 78,800 थी वो 88,700 हो गई, ज्यादा फर्क नहीं पड़ा।
बिकॉज अलग स्टेटस है, अट्ठासी हज़ार सात सौ हो गई। अब जब मैं मेरी ग्रेचुटी बनती है फिर दोबारा आ रही है सत्रह लाख सात हजार नवासी, seventeen lakhs seven thousand eighty nine. अब ये बनी कैसे? इक्कीस परसेंट DA के हिसाब से। अब इक्कीस परसेंट DA कितना बनना था? अठारह हजार छह सौ सत्ताईस प्लस अठासी हजार सात सौ equal divide by two is equal to into thirty three. तो अब हमने ये जाना कि हमें चार परसेंट की जो गैप था, यानी जनवरी में हो गया था इक्कीस परसेंट, तो वो उसका लाभ हमें ग्रेचुटी पे मिला। अब ग्रेचुटी पे आपको लाभ मिला, कम्यूटेशन पे आपको लाभ मिला और आपको लाभ लीव इन कैश में मिला, और एक हमें लमसम अमाउंट करीब साढ़े चार पाँच लाख फिर मिल गया, क्योंकि हमारा स्टेटस तो चेंज हुआ ही, उसके साथ हमें DA इक्कीस परसेंट का फायदा मिला। अब जो लोग, जो लोग जनवरी 2020 से जून 2020 तक आए, उन्हें इक्कीस परसेंट से उनके ये सारी तीनों चीजें मिलती रही हैं। उसके बाद जो रिटायर्ड हुए हैं जुलाई 2020 के बाद 31 दिसंबर 2020 तक, तो उनको उनका फिर जो तीन या चार परसेंट है वो ल-, उनको बढ़ के वो उसको मिला। जैसे 20 है तो उनका मान लो जितना भी हुआ हो, 20 परसेंट से 24 हुआ था, कितना हुआ था, आ, 21 से शायद चार पच्चीस जो भी हुआ उसको लाभ मिला। तो ये जो लाभ मिले उस पीरियड में आने वालों को pension ली। अब इनको क्या pension में Arrear मिला? मुझे नहीं। यदि मुझे pension फरवरी, आ, मार्च एक से शुरू हो गई, फिर मार्च अप्रैल मई, मई जून में मेरा PPO आया, तो सिर्फ डिफरेंस किसका आया? जो पेंशनरी बेनिफिट है। Pension के ऊपर उन्होंने चार परसेंट जो इक्कीस परसेंट चार वो उन्होंने कोई इसका Arrear नहीं दिया। यानी कि कहने का मतलब है उस समय चाहे आप केंद्र सर्विंग में थे या रिटायरीज थे, आपको तनख्वाह है, आपकी pension है, उसके ऊपर कोई DA Arrear ना मिला और ना ही इसकी कोई संभावना है। तो ये था क्लैरिफिकेशन। इस 18 महीने DA Arrear मिल गया, इनको मिला, किसको मिला, हमें कब मिलेगा, ये इतसरी है। ये एक आ, किसी चीज को कहते हैं ना कि निकाल करके एक्सप्लेन करने वाली बात है। और कॉन्सिडेंसली सारा एग्जाम्पल जो चल रहा है वो सेम उस डेट का ही मैं हूँ, उस रिकॉर्ड से भी मैं हूँ और मेरे पास भी दोनों PPO जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ। यदि कोई भी इस पीरियड में रिटायर्ड हुआ है तो अपनी दोबारा PPO आया तो अपने कैलकुलेशन चेक कर सकता है। यदि किसी को इस बात का लग रहा है कि हमें नहीं मिला तो हमारे साथ कांटेक्ट करो, हम आराम से कैलकुलेट करके आपकी तसल्ली करा देंगे। बाकी उससे पहले के जो पेंशनर हैं या उसके बाद pension आ रहे हैं, ऐसी कोई संभावना नहीं है। धन्यवाद।